हाई दिजिस केतु पिछले वीडियो में मैंने बात करी थी ship rocket के बारे में ship rocket का मेन मुद्ध ये था कि up to 50 kg तक अगर आपके पार्सल है छोटे पार्सल है ना 10 kg के 5 kg के 1 kg के up to 50 kg तक जो cost effective रहता है ज्यादा जंजट नहीं करनी पड़ती है आप ship rocket इस्तमाल करते रहो बट आप हमारे थुरू हमारी website के थुरू bulkplain t-shirt.com के थुरू बार बार purchase कर रहे हो और बड़ी quantity में purchase कर रहे हो मतलब आपका 50 kg से ज्यादा हो रहा है ठीक है आपने 200 टी शर्ट खरीदी कुछ 52-53 kg बना आपने 500 टी शर्ट खरीद के बिजवाया अपनी पार्टी को drop shipping के माध्यम drop shipping का option है हमारी website में जैसा मैंने लास्ट वीडियो में बताया था है ना तो अगर आपका order बार बार 50 kg के ऊपर आ रहा है तो आपके लिए cost effective जो नया method होगा वो होगा rocket box ship rocket rocket box दोनों same company है ship rocket है है छोटे orders के लिए मतलब 1 kg 10 kg 20 kg up to 50 kg तक cost effective है ज्यादा जंजट नहीं करनी है rocket box 50 kg के ऊपर अगर आपके order बार बार आ रहा है 50 kg के ऊपर तो फिर आपके लिए जो cost effective method होगा rocket box होगा ठीक है तो ship rocket छोटी quantity up to 50 kg और rocket box में आप 20 kg के ऊपर भी generate करना स्टार्ट कर सकते हो वो आपके लिए cost effective रहेगा तो rocket box अगर आप में ली बी टूबी में बड़ी quantity में काम कर रहे होगी वहिया 500 pieces 100 pieces और 100 pieces की नीचे बाती नहीं होती आपके बायर की तो आप rocket box यूज कर सकते हो छोटे चोटे जो parcel है samples भेजने के लिए आप ship rocket यूज कर सकते हो राकेट box में बिल की जरूरत पड़ेगी ship rocket में किसी बिल की जरूरत नहीं है तो rocket box में तो मैं हमारी website में upload करोगे drop shipping वाले option के अंदर जो मैंने बताया था और बस upload करोगे purchase करोगे और हम आपका वाल बिजवाते रहेंगे same process है जो की हमने ship rocket के तुरू किया था same process rocket box में rocket box में दो slip generate होती है एक तो बिल होगा आपका और दूसरा slip जो होगा rocket box का जो पैनल होगा मैं बताता हूँ अभी उस पैनल से आपकी pick up slip generate होगी ठीक है तो इसमें दो तरह के document होते है ship rocket में केवल pick up slip rocket box में pick up slip और बिल तो बिल आपके पास होगा अगर आपके पास बिल भी नहीं है कि कैसे बनाये जाए बिल तो इसके लिए भी बड़ा सरल मेथर में आपको बताता हूँ व्यापार आप डाउनलोड कर लो मोबाइल में वहां से बिल जाएंगे जापार आपके बारे में ज्यादा जानकारी किस तरह बिल जन्रेट करो है ना यह सारी चीज़े मैं अगला वीडियो बनाओंगा उसमें दे दूंगा वह चौथा वीडियो रहेगा बिल बनाने के लिए और अभी के लिए मैं बताता हूँ आपको rocket box में किस तरह से आप account create करोगे सबसे पहले और उसके बाद किस तरह से इसमें pickup generate करोगे और slip बनाओगे और अपना shipment pickup करवाओगे यह मैंने अपना rocket box का account खोल के रखा है काफी साल पहले हमने बनाया था और इसी के तुरू हम लोग काम करते हैं जो भी 20 kg के उपर shipment होता है 50 kg 100 kg 500 kg जो भी shipment होता है तो यह cost effective है यह main है B2B के लिए आप छोटी shipment के लिए cost effective नहीं रहेगा जो उसके लिए मैंने ship rocket आपको बता रहा हूँ इनसे content कैसे करोगे आपको यह mail ID दिया है ठीक है इस पर mail करो और बोलो की अकाउंट create करना है तो 24 गंटे के अंदर जो ride बंदा होगा account create करने वाला आपको समझाने वाला वो आप से get back करेगा आपना contact number भी वहाँ डालो तो आप से get back करेगा और आपको account create करके दे देगा इस पर call करने की जरूरत नहीं है काफी time बचेगा आपका लेकिन ज्यादा urgent है तो call कर सकते हो देखो यह ऐसा dashboard मिल जाएगा आपको ठीक है यहाँ पर देखो balance दिखाता है कितना balance ship rocket में है कितना rocket box में है दोनों same company है इसलिए दिखा रहा है इसा ठीक है अभी यहाँ पर shipment का option है यहाँ पर द तो अलग-अलग warehouses है यहाँ से आप warehouse add कर सकते हो आप चार लोगों के साथ drop shipping करते हो भारत में चारो अलग-अलग city में है तो आपने चारो warehouse add कर लिये वेराउस किस तरह से add करते है मालो हमें create shipment करना है ठीक है और यहाँ से मैंने add करके रखे तीन warehouse तो हम किसी में भी select कर सकते create warehouse करोगे तो आपको यह सारी detail मागेगा और ध्यान रखिएगा create warehouse में contact person name यह सारी चीजे कुछ इस तरह से डालो जो की आपकी हो contact person email contact person number क्योंकि जो pick up करने जा रहा है ने pick up address है यहाँ से आएगा कि भाया pick up यहाँ यहाँ पर आपने मालो आप मुंबई में बैठे हो ठीक ह है आप दिल्ली का address डाल जो दिल्ली का address आडरिस आप डाल रहा है यहाँ पर आपने दिल्ली का address डाला बट details है यहाँ पर अप anatomy नंबर डाल लिए कि थीख नहीं है क्योंकि यह जो detail है आपकी pickup slip में दिखेगी तो यहाँ पर आप अपना number डालो आपने अपना number कुछ डाल यहां पर ठीक है और यहां पर आपने अपना नाम डाल दिया इस तरह से आपके बायर को पता भी नहीं लगेगा बट आपका जो कोरियर वाला होगा इड्रेस देखके आपके पिकप वेराउस पे पहुंच जाएगा और आपको कॉल करेगा इनकेस नहीं मिले तो आपको कॉल क करवाद होगे पस एक ही बार उसको दिक्कत होगी अगर वो आता नहीं है तो हाला कि यहां पर काफी जादा सारे कोरियर वाले आते हैं तो हमारा जो गोडाउन है ढूडने में किसी को मुश्किल नहीं होती है तो आप बड़ी आसानी से यहां पर अपना नंबर डालो यहां अपने पिकप इटरिस डाल दिया है यहां पर हमारा दिल्ली वाला गोडाउन का अभी आपको डिलीवर करना है कि मुझे बैंगलोर में मेरे बायर के पास डिलीवर करना है ठीक है तो आपने बायर की डीटेल डाली आप अब आपके बायर की आपर डीटेल आएगी मालो बायर की डीटेल आपकी आगे मालो ठीक है बायर की डीटेल आने के बाद आपने next कर दिया यहां पर आपने देखा कि भाईया मेरा total 100 kg का माल है 3 parcel बने हुए है और weight जो each parcel का weight है कुछ 33 kg है तो total 99 kg हो जाएगा और length, width कुछ भी आप random डाल सकते हैं इसको ज्यादा calculation करने की जरूरत नहीं है क्योंकि हमारा जो t-shirts रहती है उसका weight भारी होता है तो dimension उसकी हमेशा कमी होती है तो यहाँ पर invoice value अगर आपने invoice है आपके पास तो आप उससे invoice value देख लो आपका invoice value आ रहा है मालो कुछ 43,000 रुपया है ना invoice number आपका कुछ 342 है और यहाँ पर आपने invoice भी upload कर दिया चीक है invoice upload करोगे यह आगे बढ़ जाएगा मैं चलो कुछ upload करके दिखा देता हूँ मालो यह invoice है मैंने invoice upload कर दिया अभी यह save and next हो जाएगा और यहाँ से आप shipping select कर लोगे देखो shipping है यहाँ पर 100 किलो की shipping 1252 रुपया दे रखी है ठीक है कितना सस्ता है आप खुद मान कर चलो अभी 33 किलो के मैंने 3 parcel create किये ना 99 किलो हो तो यह 1252 रुपया के वल इसका shipping लग रहा है चेक है तो आप बस next करो इसको select किया यह भी कई courier के option रहते हैं लेकिन मैं prefer करता हूँ delivery surface क्योंकि वह बड़ा अच्छा काम करता है अभी देखो यह पैसा भी ज्यादा ले रहा है है ना समय भी 5 दिल ले रहा है यह तीन दिन मे करोगे तब तक आपको है ना आगे नहीं बढ़ेगा कानिय अब इसे आपको सब्मिट करना है तो आपकी booking create हो जाएगी अब booking कैसे create होगी मैं दिखाता हूँ कि पिकप schedule यह दिखो है booking create हो जाएगी और यहां पर आजाएगी आपकी अभी यहां से आप आपका जो लेबल है वो डाउनलोड कर सकते हो आपने लेबल डाउनलोड कर लिया और सेम लेबल को आपने यह लेबल डाउनलोड किया और जो हमारी website है आपने bulkplain t-shirt.com सर्च किया आप यहां से 2500 ट-shirt purchase कर रहा है ठीक है order नाओ किया आपने और यहां पर आप यह देखो shipping यह drop shipping का option होता है यहां पर आपने किया और यहां पर आप अपना shipping label upload कर दोगे मालो shipping label upload कर दिया आपने यहां पर next करोगे आपको payment आ जाएगा और यहां से आप पेनाओ कर दोगे पेन जीज नहीं है आपने call कि यह आपने mail किया इनको उन्होंने within 24 hours get back करके आपका account create कर दिया आपका account कुछ इस तरह से बनेगा ठीक है आपका account कुछ इस तरह से बनेगा उसके बाद आप यहां से create shipment करोगे create shipment में आप आप मालो तिरपूर वाले go down से आप pickup करके आप deliver कर रहे हो किसी बायर को जो West Bengal में बैठा हुआ है इसके पहले मैंने किया था जो UP में बैठा था है ना तो मैंने यहां से किया यहां पर आप मालो आपका बस एक ही parcel है एक parcel बस 25 किलो का है आपने length, width, height कुछ डाल दी आपने invoice value डाल दी 15,000 आपने invoice number को 56 था और आपने यहां से bill को upload कर दिया, अभी आप चाहो तो यहां से टूपे भी कर सकते हो, टूपे का मतलब होता है जो courier charges होते हैं जैसे 400 रुपया हुआ, वो आपने buyers नहीं लिये, आप चाहते हो कि courier company direct buyers ले ले ले, है ना, तो वो यह फिर आप इसे on कर सकते हो, लेकिन मैं नहीं करता ह हमेशा अपना prepaid रखता हो, हमारा सारा prepaid होता है, तो इस तरह से काम करता है, आप slip generate कर लोगे, और जो मैंने दिखाया, जो यह वाली slip थी, है ना, यह वाली slip थी, इसमें ज्यादा detail नहीं आती है, है ना, इसमें कोई direct number नहीं है, आपके buyer का, हमारा कोई direct detail नहीं है, ठीक है देखो कई detail नहीं है हमारी, हमारा केवली बस यह pick-up वाला address आपने जो दिया था, पस यह address लिखा हुआ है, और बायर का address लिखा हुआ है, और कुछ detail नहीं है, आप देख रहो नो, यह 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 दो slip है, एक यह, और एक यह, एक यह, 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 किसी काम की नहीं है, यह, हम लोग यूज नहीं करते हैं, बस प्रिंट आउट निकालते हैं इन दोनों का, और अपना बिल लगाते हैं, बस, तो यह box वाला जो है, हम लोग बॉक्स में चपका देते हैं, जो parcel आपका ready हुआ है, और यह document वाला जो है, हम लोग आपके बिल से attach कर देते हैं, तो ब और कुछ ज्यादा नहीं करना है, आपको, समझें, तो यहाँ पर जो आप अपलोट कर रहे थे, यहाँ पर जो आप अपलोट कर रहे थे, अपना बिल अपलोट करो, और यह slip अपलोट करो, तो आपका काम हो जाएगा, तो यह आपको rocket box मैंने दिखाया, ship rocket में हम लोग क्या कर रहे थे, एक slip मिल लही थी, एक slip आपने अपलोट कर दी हमारी website पे और आगे बढ़गे payment कर दिया, हमने dispatch कर दिया वो parcel, इसमें जो भी download हो रहा है, आपने जो slip डाउनलोट करी महाँ है, वो सारी slip आपने अपलोट कर दी, जैसे हम ship rocket का अपलोट कर रहे थे, वैसे हम rocket box का अपलोट कर दिया, सेम प्रोसेस रहेगा, आपका parcel हम पाक करेंगे, हम लोग अंदर कुछ नहीं डालते है, पारसल के अंदर, बाहर अपनी detail नहीं लिखते है, बस आपकी slip जो हमें मिली, हमने उसको चपका दिया, आपके parcel पे, आपका बिल, जब भी pickup के लिए आएगा, rocket box क के लिए बिल भी मांगता है वो बंदा, तो आपने जो अपलोट किया है, हम उसको बिल भी दे देंगे, और आपकी slip भी लगी है, आपका parcel एडी रखा हुआ है, बस वो pickup करके लेके जाएगा, और जहां पर भी आपने deliver के लिए address दिया है, हमारी कोई भी detail अटाच नहीं है, आपके बायर को detail नहीं पता है कि कहा से parcel आ रहा है, बस इतना पता होता है, क्योंकि वो slip में नीचे लिखा रहता है, बाकी उसको जादा जानकारी नहीं है, कि किस बंदे से आ रहा है, तो बहुत अच्छा तरीका है, ये drop shipping का, तो आप इस तरह से rocket box से pickup label generate करोगे, upload करोगे ह हमारी website पे और आप purchase करते रही है, कोई बड़ी बात नहीं, जैसे आप ship rocket में छोटे-छोटे order purchase कर रहे हो, आपने 50-70 pieces purchase कर रहे हो ship rocket के थुरू, वैसे आप बड़ी-बड़ी quality, more than 50 kg, अगर आपका regular order है, तो आप rocket box का इस्तमाल करो, अगर आपका less than 50 kg है, हमेशा इतना रहत है, तो आप ship rocket का इस्तमाल करो, तो rocket box इस तरह से काम करेगा, कुछ भी दिक्कत हो, mail ID है उनकी, आप उनको mail करो, within 24 hours get back करेंगे, आपका account create करेंगे, आपको समझा देंगे कैसे करना है, और बस आप काम करते रही है, ठीक है, बाकि हमारी जो plain T-shirt से आपने देख रखी होगी samples वगेरा नहीं देख रहे हैं, तो website से order कर लो, आप पूरे भारत में 2-3 दिन के अंदर delivery हो जाती है, हाला कि आप air shipping method का option use करो, तो जल्दी जल्दी मिल जाएगा, ताकि आप काम जल्दी जल्दी start कर सको, तो इस वीडियो मैंने आपको बताया, rocket box किस तरह से काम करता है, subscribe क कर लो, अगला जो वीडियो आने वाला है, मैं बताऊंगा, invoicing कैसे करते हैं, bill कैसे generate करते हैं, आपके काम के लिए, हाला कि आप व्यापार app डाउनलोड कर सकते हो, आप figure out करो, खुद figure out करो, ज्यादा जानकारी मैं अगले वीडियो में दूंगा, तो चैनल को subscribe कर लो, रहे हैं, drop shipping के, आप देखते रहे हैं समय पे, और थोड़ा सा आपको idea मिलता रहेगा हर चीज का, किस तरह से क्या करना है, ठीक है, तो ये drop shipping का जो videos बन रहे हैं, आप उसे देखो एक बार, सारे videos देखो, बहुत जादा videos नहीं होंगे, 5-6 videos होंगे, बस 6 videos होंगे, और आप को पूरा एक idea मिल जाएगा, कहीं से भी उठा के आप माल को पूरे भारत में कहीं पर भी ship कर दोगे, बड़ा आसान हो जाएगा, आपके लिए काम करना और एक अच्छा profit बनाना, तो कुछ doubt है, तो comment करिए, कुछ doubt नहीं है, samples order करना है, तो website में samples order करिए, और देखी हमारे samples कैसे है, 15 तरहेगे product है, हम लोग अपना धागा बनाते हैं, धागा खरीदते हैं, अपना fabric बनाते हैं, और पूरे भारत में supply करते हैं, ready stock का काम है, भारत के साथ-साथ, neighboring countries जो है, जैसे नेपाल हो गया, और worldwide जैसे Canada, USA, काफी supply है हमारी, तो export भी करते हैं, पूरे भारत में supply हमारी, कोरियर की सुविदा है, पानी के जहाज की सुविदा है, तो हर जगा shipping करना आसान हो जाता है, तो कोई ऐसा barrier नहीं है हमारे पास कि भाईया, आप यहाँ शिप नहीं कर पाएंगे, कोरियर की सुविदा है वहाँ पे, और तो हम supply कर सकते हैं, ठीक है, तो samples मंगाईए वेबसाइट से, और वेबसाइट से आप नहीं मगा पा रहे हो, तो WhatsApp कर दो, WhatsApp link भी mention कर देता हूँ, मैं आपको courier करवाता हूँ को samples, आप देखो, samples check करो, और उसके बाद हम से बल के के लिए जुड़ो, drop shipping करो हम से, website में drop shipping का option है